हेलो बच्चों, good afternoon, myself Gaurav Singh. आज हम लोग बच्चों बात करेंगे कि पहले वीडियो में हमने बात किया था कि क्लास टेंथ की जो सिलेबस थी उसके बारे में हमने डिस्कस किया था बहुत अच्छे से। आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे कि क्लास टेंथ में जो जैव प्रक्रम है, ये चैप्टर्स अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कि जैव प्रक्रम होता क्या है, <clears throat> यानी लाइफ प्रोसेस के बारे में हम अच्छे से अब बात करेंगे। तो यानी जो हमारा पहला यूनिट था, पहला यूनिट में जो पोषण है, पोषण के बारे में हम बात करेंगे। तो बेसिकली पोषण होता क्या है, यानी पोषण से पहले हम जानेंगे कि जो जैव प्रक्रम की जो प्रोसेस होती है, जैव प्रक्रम की प्रोसेस होती क्या है। तो बेसिकली वे सभी प्रक्रियाएँ जो जीव को जीवित बनाए रखने में सक्षम होती हैं, उन्हें उपापचयी या जीवन की प्रक्रियाएँ या जैव प्रक्रम कहते हैं या कहलाती हैं। यानी हमारे जो बॉडी में जो भी क्रियाएँ होती हैं जिस जिसके द्वारा हम जीवित रहते हैं, यानी कि अगर मान लो अगर कोई ह्यूमन बींग्स अगर ज़िंदा है या फिर कोई एनिमल्स अगर ज़िंदा है, कोई प्लांट्स अगर ज़िंदा है, तो उसमें कुछ ऐसी प्रक्रियाएँ हो रही होंगी जिसके द्वारा वो जीवित है। वो कौन सी ऐसी प्रक्रियाएँ हैं जो कि उसके अंदर होती होगी? तो सबसे सिंपल चीज़ है कि पहला उसमें क्या है कि nutrition होता होगा, यानी कि उसको जीवित रहने के लिए क्या चाहिए, पोषण चाहिए। बिना पोषण का वो जीवित नहीं रह सकता। यानी पोषण में क्या चाहिए उसको, फूड चाहिए। अगर फूड नहीं खाएगा तो जीवित नहीं रहेगा। फूड खाने से क्या मिलता है उसे, एनर्जी मिलती है। तो बिना एनर्जी के कोई भी इंसान जीवित नहीं रह सकता है। और क्या हो सकता है, उसके अंदर रेस्पिरेशन होगा, यानी कि उसके अंदर क्या होगा, वो ऑक्सीजन को इनटेक करता होगा, यानी ऑक्सीजन लेता होगा और CO2 बाहर निकालता है, यानी उसमें श्वसन की प्रक्रियाएं होती होंगी। उसमें जो उसका ग्लूकोज होगा, यानी रेस्पिरेशन की जो प्रोसेस होती है, रेस्पिरेशन में क्या होता है कि ग्लूकोज ऑक्सीजन के प्रेजेंस में क्या होती है कि ब्रेक होती है, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में ब्रेक होती है और यहाँ से एनर्जी लिबरेट होती है, यानी एनर्जी यहाँ से बाहर निकलती है। तो जब हमें ऊर्जा मिलेगा तो हम जीवित रहेंगे। और ट्रांसपोर्टेशन होगा, यानी कि हम जो भी कुछ खाएंगे, जो भी कुछ पिएंगे, तो ऐसा नहीं है कि हम अगर माउथ से फूड इंटेक कर रहे हैं तो जो फूड होगा हमारे स्टमक में डाइजेस्ट होगा। तो स्टमक से जितने भी पूरे nutrition, जो भी पोषक पदार्थ होंगे, वो पूरे हर एक बॉडी पार्ट्स में जाने चाहिए। कि अगर मान लो हमारे हेयर ग्रोथ करना है, बॉडी डेवलपमेंट अगर हो रहा है, अगर हैंड ग्रोथ कर रहा है, पैर ग्रोथ कर रहा है, तो हर एक चीज़ बॉडी की स्ट्रक्चर जो ग्रोथ होती है तो उसको क्या चाहिए, nutrition चाहिए। और nutrition उस बॉडी पार्ट में कैसे पहुंचेगा, तो बिना ब्लड के द्वारा पहुंचेगा नहीं। उसके लिए कोई ना कोई एक ट्रांसपोर्ट चाहिए, और ट्रांसपोर्ट करता है ब्लड।
तो बेसिकली ब्लड यानी रक्त के द्वारा ही पूरे न्यूट्रिशन पार्ट जो होते हैं, हमारे जो पोषण होते हैं, पूरे शरीर में घूमते फिरते रहते हैं, जिसके द्वारा हमारे पूरी बॉडी के पार्ट्स क्या है कि एक प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलती है और बॉडी की पार्ट्स है जिसको जितना ग्रोथ करना है उतना ही ग्रोथ करना है। ऐसा तो होता नहीं है कि मतलब कि हमारे हाथ को ज़्यादा न्यूट्रिशन मिल गया, ज़्यादा पोषण मिल गया तो हाथ ज़्यादा विकसित हो गया, पैर को ज़्यादा मिल गया तो पैर विकसित हो गया, या हमारा जो खोपड़ी है वो ज़्यादा विकसित हो जाए। ऐसा नहीं, हमारा बॉडी डिसाइड करती है किसको कितना न्यूट्रिशन चाहिए, कितना किसको लिए न्यूट्रिशन इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, उसको उतना न्यूट्रिशन मिलता है। तो ये जो प्रक्रिया होती है ट्रांसपोर्टेशन के द्वारा होता है। और अगर हम बात करें कि एक्सक्रिएशन, अब हमारे बॉडी पार्ट्स में क्या है कि जो भी कुछ हम खा पी रहे हैं, ज़रूरी नहीं कि हर एक चीज़ हमारा बॉडी उसको एब्जॉर्ब ही कर ले। कुछ ऐसे भी पार्ट्स होते हैं जो कि हमारा बॉडी क्या करता है, उसको एब्जॉर्ब नहीं करता है, यानी उसे अपने बॉडी के अंदर बिल्कुल नहीं रखता है, तो उसे वो बॉडी से क्या कर देता है, एक्सक्रीट कर देता है, यानी बाहर कर देता है। जैसे हमारे बॉडी में क्या है कि हम रेस्पिरेशन के दौरान क्या कर रहे थे, सी ओ टू भी आ, हमारे अंदर बन रहा था, लेकिन हमारा बॉडी क्या करता है, सी ओ टू को लिबरेट कर देता है, बाहर निकाल देता है। हमारे बॉडी में भोजन के द्वारा यूरिया अंदर जाता है, लेकिन हमारी बॉडी क्या करती है, उस यूरिया को भी बाहर रिलीज कर देती है। हमारे बॉडी में साल्ट का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाता है तो हमारी बॉडी क्या करती है, उस साल्ट को भी बाहर रिलीज कर देती है, बाय the way sweating के द्वारा, पसीने के द्वारा उसको बाहर निकाल देती है। नेक्स्ट अगर हम बात करें उपापचयी क्रिया में, तो कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाली जो प्रोसेस है कि हमारा मस्तिष्क का मतलब हमें क्या बोलना चाहिए, क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, कैसे रहना चाहिए, कैसे इन्वायरमेंट में कोई किसी के सामने कैसे बात करें, हर एक चीज़ का समन्वय नियंत्रण हमारी बॉडी करती है। तो यानी मिला जुला के अगर हम बात करें कि लाइफ प्रोसेस यानी जैव प्रक्रम होता क्या है, तो वे सभी प्रक्रियाएं जो जीव को जीवित बनाए रखने में सक्षम होती हैं, जिसके द्वारा जीव जीवित रहता है, उस प्रक्रिया को उपापचयी या फिर जीवन की प्रक्रियाएं या फिर जैव प्रक्रम कहते हैं। और ये प्रक्रियाएं कौन सी होती हैं, तो न्यूट्रिशन होता है, रेस्पिरेशन होता है, ट्रांसपोर्टेशन होता है, एक्सक्रीशन होता है, कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन होता है। तो बेसिकली यहाँ पे एक नई चीज आई यानी उपापचयी क्रिया, यानी कि हमने तो ये पढ़ा कि ये सारी प्रक्रिया होती है, लेकिन इन सारी प्रक्रियाओं में कौन सी प्रक्रिया होती है कि ये सब प्रक्रियाओं के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो बेसिकली क्या है कि जो तुम्हारा जैव प्रक्रम है, जैव प्रक्रम में एक एक यूनिट को अलग अलग चैप्टर बना दिया गया है। तो हम एनसीईआरटी के साथ साथ हम क्या करेंगे कि साइड बुक का भी ध्यान रखेंगे और साइड बुक में जितने चीज़ें, जितने चैप्टर्स दिए हम उसको पढ़ेंगे, क्योंकि हमारा मकसद क्या है कि हमारा जो बायोलॉजी में जो 25 नंबर है, 27 नंबर है, उसको एकदम छोड़ना नहीं है, हमको हर एक चीज़ पढ़ते जाना है और डीप पढ़ना है। इसमें से कुछ ऐसे भी बच्चे होंगे जो कि क्लास टेंथ के बाद इलेवेंथ में बायोलॉजी लेंगे ही लेंगे, ठीक है। तो उनके लिए ये भी बेनिफिट होगा कि जो चीज़ें जितना डीप पढ़ेंगे उतना चीज़ें उनके लिए आसान भी होगा, ठीक है।
तो अब हम इसमें से एक एक चैप्टर यानी nutrition के बारे में बात करेंगे, रेस्पिरेशन के बारे में बात करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन के बारे में बात करेंगे, एक्सक्रिएशन के बारे में भी बात करेंगे और कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन के बारे में बात करेंगे। तो चलिए इसके पहले हम बात करते हैं कि उपापचयी प्रक्रिया क्या होती है, कि उपापचयी प्रक्रिया को किस बेसिस पे हमने डिवाइड किया है। तो देखो बच्चों ध्यान से कि मेटाबॉलिक रिएक्शन क्या होता है कि वे सभी प्रक्रियाएं, वे सभी प्रक्रियाएं जिसमें कोई भी सरल कार्बनिक पदार्थ, जिसमें कोई भी सरल कार्बनिक पदार्थ, सरल कार्बनिक पदार्थ जटिल, जटिल कार्बनिक पदार्थ में चेंज हो जाए, जटिल कार्बनिक पदार्थ में चेंज हो जाए, या कोई जटिल कार्बनिक पदार्थ सरल कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित हो जाए, तो ऐसी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? मेटाबॉलिक रिएक्शन या फिर उपापचयी क्रिया। हिंदी में उसे क्या बोलते हैं? उपापचयी क्रिया बोलते हैं। ये उपापचयी क्रिया जो बेसिकली है इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। पहला है एनाबॉलिक रिएक्शन और दूसरा है कैटाबॉलिक रिएक्शन। एनाबॉलिक रिएक्शन क्या होता है, जिसे हिंदी में बोलते हैं अपचयी क्रियाएं। क्या बोलते हैं इसे? अपचयी क्रियाएं बोलते हैं। ये अपचयी क्रियाएं क्या होती हैं? इसमें जो आपका सरल कार्बनिक पदार्थ होता है ये चेंज हो जाता है किसमें? जटिल कार्बनिक पदार्थ में। किसमें चेंज हो जाता है? जटिल कार्बनिक पदार्थ में चेंज हो जाता है। अगर हम इसको उदाहरण के द्वारा समझें तो इसका उदाहरण है, मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से देखिए, इसका उदाहरण है प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो प्रकाश संश्लेषण को इंग्लिश में बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। अब ये फोटोसिंथेसिस क्या होता है, किस तरीके से हम जानें कि इसमें सरल कार्बनिक पदार्थ जटिल कार्बनिक पदार्थ में चेंज हुआ है। तो देखो जो भी प्लांट्स होते हैं वायुमंडल से क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब करते हैं और रूट के द्वारा क्या करते हैं, जल को अवशोषित करते हैं और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हरित लवक की सहायता से यानी क्लोरोप्लास्ट की सहायता से वो शर्करा बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं, मंड बनाते हैं। तो इस प्रक्रिया को कहते हैं, तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं हम लोग प्रकाश संश्लेषण। ठीक है, तो देखो ये जो तुम्हारा CO2 है और ये H2O हो, ये दोनों क्या है, सरल कार्बनिक पदार्थ हैं। दोनों क्या है, सरल कार्बनिक पदार्थ हैं। और ये जो तुम्हारा ग्लूकोज है, ये ग्लूकोज क्या है, तो ये ग्लूकोज है जटिल कार्बनिक पदार्थ।
तो ये सिंपल मैंने एक उदाहरण दिया कि सरल कार्बनिक पदार्थ क्या है कि जटिल कार्बनिक पदार्थ में चेंज हो गया है। मतलब कि जो तुम्हारा सरल आ, मतलब सरल कार्बनिक पदार्थ है ये जटिल कार्बनिक पदार्थ में चेंज हो गया है। अभी जो जटिल कार्बनिक पदार्थ होते हैं ये बेसिकली तुम्हारे प्लांट्स में स्टोर हो जाते हैं। तो अब ये जो जटिल कार्बनिक पदार्थ प्लांट में स्टोर हो रहे हैं तो अब यही क्या होते हैं कि ह्यूमन बॉडी या कोई भी एनिमल्स क्या करते हैं, इसको इंटेक करते हैं, खाते हैं। तो यहाँ पे क्या है कि कैटाबोलिक रिएक्शन में क्या है कि इसका भी अगर उदाहरण की बात करें तो यहाँ जटिल कार्बनिक पदार्थ में जैसे तुम्हारा ग्लूकोज है C six H twelve O six अब ये क्या है कि बाय द वे ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, ऑक्सीजन के प्रेजेंस में यही ग्लूकोज के जो मॉलिक्यूल हैं कुछ एंजाइम के द्वारा, कुछ एंजाइम के द्वारा क्या होते हैं, ये टूट जाते हैं। यानी हम बात करें सी सिक्स मतलब सिक्स एच टू में ब्रेक हो जाते हैं। यानी देखो ये ग्लूकोज बना किससे था, सरल कार्बनिक पदार्थ से, जो बदल गया था जटिल कार्बनिक पदार्थ। अब ये जटिल कार्बनिक पदार्थ जो है ये फिर क्या होता है, ये ब्रेक हो जाता है किस फॉर्म में, सरल फॉर्म में। तो यानी उपापचयी क्रिया जो होते हैं दो पार्ट्स में डिवाइड है, अपचयी और उपचयी। अपचयी का मतलब क्या है कि अ आ रहा है, अ से मतलब आ रहा है, क्या आ रहा है, ऑक्सीजन और जल आ रहा है और क्या बन जा रहा है, जटिल कार्बनिक पदार्थ बन जा रहा है। और उप का मतलब वो टूट रहा है, यानी कौन टूट रहा है, ग्लूकोज टूट रहा है, किस फॉर्म में, CO2 और H2O के फॉर्म में ब्रेक हो रहा है। तो ये बेसिकली था उपापचयी क्रिया। उपापचयी क्रिया में और भी हम चीज़ें जान सकते हैं, इसको और ज़्यादा डीप हम लोग पढ़ेंगे। जैसे प्रकाश संश्लेषण की बात हमने किया तो इसको हम पूरा एकदम क्लासिफाइड करेंगे। प्रकाश संश्लेषण दो नंबर का प्रश्न पूछा जाता है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो कैटाबोलिक रिएक्शन ह्यूमंस में भी होता है और प्लांट्स में भी होता है, लेकिन ये जो एनाबोलिक रिएक्शन होता है ये केवल केवल प्लांट्स में होगा। मतलब कि ये जो एनाबोलिक रिएक्शन है केवल प्लांट्स में होगा। क्यों? क्योंकि प्लांट्स के अंदर क्या होती है, प्रकाश संश्लेषण एक प्रक्रिया होती है जिसकी क्षमता उनमें क्लोरोप्लास्ट के द्वारा आती है। लेकिन कैटाबोलिक रिएक्शन क्या है कि ये प्लांट्स में भी होती है और एनिमल्स में भी होती है, क्योंकि प्लांट्स अगर भोजन बनाते हैं तो प्लांट्स भोजन खाते भी हैं। ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट बात करेंगे कि प्रकाश संश्लेषण क्या होता है। ठीक है, तो देखो बेसिकली हम सिंपली ये बात करें कि अभी तक हमने न्यूट्रिशन पढ़ा, कैटाबोलिक रिएक्शन पढ़ा, एनाबोलिक रिएक्शन पढ़ा। अब हम ये पढ़ेंगे कि जो न्यूट्रिशन होता है और भोजन होता है उसकी आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है, मतलब हमारे लिए भोजन क्यों ज़रूरी है। तो सबसे पहली चीज़ है कि सप्लाई ऑफ एनर्जी, मतलब ऊर्जा का स्थानांतरण, यानी अगर हम भोजन करेंगे तो हमारे शरीर में ऊर्जा जाएगी, अगर ऊर्जा जाएगी तो हम पढ़ाई अच्छे से कर पाएंगे, अच्छे से खेल कूद सकेंगे, मतलब जो भी काम करना होगा हम अच्छे से कर सकेंगे। लेकिन बिना ऊर्जा के हम कुछ भी नहीं कर सकते। ग्रोथ ऑफ बॉडी, यानी बिना भोजन के, यानी वृद्धि एवं विकास की अगर हम बात करें, वृद्धि एवं विकास, तो बिना भोजन के हमारे शरीर का वृद्धि एवं विकास नहीं होगा। यानी जब सपोज करो कि जैसे जब तुम क्लास, अ, वन में थे, टू में थे, तुम्हारे बॉडी कैसी थी, लेकिन आज तक तुम्हारी बॉडी ग्रोथ कैसे हो रही है। कोई बच्चा क्या होता है, थोड़ा सा मोटा हो जाता है, कोई बच्चा मतलब ऐसे रहता है, कोई ऐसे रहता है, मतलब दोनों में फर्क क्या है? किसी ने ज़्यादा न्यूट्रिशन लिया, जिसने ज़्यादा न्यूट्रिशन लिया वो ज़्यादा ऐसे है, जो कम न्यूट्रिशन लिया वो ऐसे है। तो यानी सब कुछ खेला कहाँ पे है, सब कुछ खेला है न्यूट्रिशन, यानी जो जितना फूड लेगा उसकी बॉडी स्ट्रक्चर उतना ही डिफरेंट होगी। तीसरा अगर हम भोजन की बात करें कि क्यों जरूरी है, तो repair of damage body parts, मतलब कि अगर बात करें कि अगर हमारे शरीर में कहीं चोट लग जाती है तो घर पे गेस्ट आते हैं तो फल फूल लेके आते हैं। क्यों लाते हैं? क्योंकि गेस्ट को भी पता है कि अगर फल फूल लेके जाएंगे तो अगर इसे चोट लगी है तो जल्दी ठीक हो जाएगा। तो यानी कहीं ना कहीं क्या है कि हमारे बॉडी में ऐसे रिसोर्स जाते हैं जिसके द्वारा हमारे बॉडी में अगर कोई चोट लगी रहती है तो उसका डैमेज रिपेयर हो जाता है। तो जो चोट लगती है तो फल फूल हम लोग ज़्यादा खाते हैं, फिर सही हो जाते हैं तो फल फूल कहाँ खाते हैं, इतना महंगा फल फूल है कहाँ हम लोग, अ, एडॉप्ट कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं है कि हम लोग एकदम फल फूल नहीं खाते हैं, कुछ बच्चे हैं जो फल फूल खाते हैं, कुछ बच्चे जो है नहीं खाते हैं, तो ये सब चीज़ें। और नेक्स्ट अगर बात करें कि प्रोटेक्शन फ्रॉम डिजीज़, यानी सिंपल बात करें कि अभी इन प्रेजेंट, आ, आ, बिफोर टू इयर्स हमने क्या देखा कि कोविड नाइन्टीन यानी कि कोरोना वायरस बहुत फैला था, यानी उसमें सिंपली ये देखा जा रहा था कि जिसकी प्रतिरक्षा तंत्र इम्यूनिटी की अगर हम बात करें प्रोटेक्शन फ्रॉम डिजीज, तो ये कैसे इंक्रीज होगी, जिनके बॉडी की इम्यूनिटी ज़्यादा होगी। इम्यूनिटी का मतलब क्या है, जिनकी प्रतिरक्षा तंत्र, प्रतिरक्षा तंत्र जिनका ज़्यादा मजबूत होगा, यानी प्रतिरक्षा तंत्र डिनोट करता है डब्ल्यू सी एस, यानी व्हाइट ब्लड कार्पोसेल्स। प्यारे बच्चों आप लोग पढ़े होंगे क्लास नाइन्थ में कि व्हाइट ब्लड सेल का काम क्या है कि हमारे बॉडी में कोई भी अगर डिजीज एंटर करती है तो हमारी डब्ल्यू बी सी उसे रोकती है कि नहीं तुम्हें घर के अंदर, आ, मतलब बॉडी के अंदर इंटर नहीं करना है। तो हमारी इम्यूनिटी जो है, जो हमारी प्रतिरक्षा तंत्र है, अगर जितना बढ़िया हम फूड इंटेक करेंगे, जितना ज़्यादा न्यूट्रिशन लेंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के वेजिटेबल्स लेंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हम लोग दाल खाएंगे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हम लोग फूड इंटेक करेंगे, उतने ही हमारी इम्यूनिटी मजबूत होगी। अगर हमारी इम्यूनिटी मजबूत होगी तो हमें जल्दी कोई डिजीज़ नहीं होगा। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसे पता चलेगा कि हमारी इम्यून सिस्टम यानी हमारी प्रतिरक्षा तंत्र मजबूत है। तो सिंपली एक एग्जाम्पल करना है।
कि कुछ ऐसे बच्चे होंगे जो ज़्यादा सेंसिटिव होंगे, थोड़ा सा धूप में निकल जाते होंगे, थोड़ा सा मौसम चेंज होता है उन्हें सर्दी जुकाम हो जाता है, उन्हें फीवर हो जाती है, उनकी बॉडी में सडनली कोई ना कोई चेंजेस हो जाती है। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं, कोई भी मौसम हो, कितना ही बारिश में भीग जाए, कितना ही कुछ हो जाए, कितना ही मौसम चेंज है, लेकिन उन्हें सर्दी जुकाम जल्दी नहीं होता है। तो इन बच्चों का इम्यून सिस्टम क्या है, बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग है। तो ऐसे हम लोग पता कर सकते हैं। तो ये बात थी नीड ऑफ न्यूट्रिशन या फूड, यानी भोजन की आवश्यकता हमें क्यों पड़ती है। अब हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर बात करते हैं कि न्यूट्रिशन के टाइप्स की अगर हम बात करें कि न्यूट्रिशन कितने प्रकार के होते हैं। तो ये जो न्यूट्रिशन की बात अगर की जाए तो on the basis of nutrition of the organism, मतलब कि जीवों के आधार पे ये न्यूट्रिशन को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि अपना फूड यानी अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। क्या करते हैं? स्वयं बना लेते हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं? ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, यानी स्वपोषी, स्वपोषी पोषण। जो अपना भोजन स्वयं बना ले उसे क्या बोलते हैं? स्वपोषी पोषण, यानी स्वपोषी जीव बोलते हैं, जो अपना भोजन स्वयं बना ले। ठीक है, लेकिन हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है? जिसे हम लोग विषमपोषी पोषण बोलते हैं। विषमपोषी पोषण ये क्या होता है? तो ऐसे जीव जंतु जो अपना भोजन स्वयं, स्वयं न बनाकर, स्वयं न बनाकर दूसरे जीवों पर, दूसरे जीवों पर पूर्ण रूप से निर्भर हों। ऐसे जो जो दूसरों पे पूर्ण रूप से निर्भर हो, ऐसे जीवों क्या बोलते हैं? विषमपोषी पोषण या विषमपोषी जीव बोलते हैं। ठीक है, अगर हम बात करें ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन की, तो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में बेसिकली होता है कि अपना भोजन स्वयं बनाने का मतलब क्या है कि अभी हम प्रीवियस वीडियो में ही बताया कि ये एक प्रक्रिया करते हैं जिसे बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। बेसिकली ये जो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होता है केवल केवल प्लांट्स में होते हैं। वो भी कौन से प्लांट्स? जो ग्रीन प्लांट्स होंगे, यानी हरे पौधों में ही केवल होगा। लेकिन हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन किसमें होगा? जितने भी एनिमल्स होंगे। कुछ ऐसे प्लांट्स भी हैं जो हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन शो करते हैं, लेकिन वो दोनों कंडीशन शो करते हैं। जैसे अगर एग्जाम्पल, अगर एक्सेप्शन की बात करें तो जैसे अगर हम बात करें लोअर ऑर्गेनिज्म, जैसे युगलिना, आप लोगों ने पढ़ा होगा। युगलिना क्या करता है? ये मिक्सोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करता है, मिक्सोट्रॉपिक न्यूट्रिशन करता है।
मतलब कि अगर सन रहेगा तो अपना भोजन स्वयं बनाएगा, सन नहीं रहेगा तो दूसरे जीवों को मार के खा जाएगा। तो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन में बेसिकली हम बात करेंगे कि जो अपना भोजन स्वयं बना ले, और हेट्रोट्रॉपिक जो अपना भोजन स्वयं न बना के दूसरे जीवों पर पूर्ण रूप से निर्भर होता है, ऐसे जीवों को हम लोग क्या बोलते हैं, हेट्रोट्रॉपिक न्यूट्रिशन बात करते हैं। अब हम विस्तार से बात करेंगे कि ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होता क्या है। ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन को बेसिकली हम लोग बोलते हैं स्वपोषी पोषण। क्या बोलते हैं? स्वपोषी पोषण बोलते हैं। मतलब ऐसे जीव, ऐसे जीव जो अपना भोजन स्वयं बनाए, ऐसे जीव जो अपना भोजन स्वयं बनाए, ऐसे जीवों को बोलते हैं स्वपोषी जीव, स्वपोषी जीव बोलते हैं। और ऐसे विधि को क्या बोलते हैं? ऐसे विधि को क्या बोलते हैं पोषण के? तो बोलते हैं स्वपोषी पोषण बोलते हैं। तो बेसिकली जितने भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ग्रीन प्लांट्स होते हैं, ठीक है, इसके एग्जाम्पल्स की बात कर लें, ग्रीन प्लांट्स हो गया, एल्गी हो गया, तो ये सब क्या करते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अपना भोजन कैसे स्वयं बनाते हैं? तो अगर हम बोलें कि इन प्लांट्स में क्या होते हैं कि एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है, एक विशेष प्रकार की संरचना होती है जिसे बोलते हैं बेसिकली क्लोरोप्लास्ट। क्या बोलते हैं इसे? बेसिकली क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं। ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या होते हैं, कुछ वर्णक होते हैं। क्लोरोप्लास्ट को हम लोग बोले थे हिंदी में हरित लवक बोलते हैं। अभी हरित लवक के क्या करते हैं कि हरित लवक के अंदर कुछ वर्णक होते हैं। ये वर्णक क्या करते हैं कि सूर्य के प्रकाश को, सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करके, सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करते हैं, अवशोषित करते हैं। और अवशोषित करने के बाद क्या करते हैं कि जैसे कि ये सिक्स सी ओ टू है, ठीक है, और ट्वेल्व एच टू ओ। तो अगर हम बात करें सी ओ टू कहाँ से आया, तो प्लांट्स ये एटमॉस्फेयर यानी वातावरण से इसे अवशोषित किए, ठीक है। और ये, अ, जल कहाँ से आया, तो ये जल आया सॉयल से। कहाँ से आया? सॉयल से। किसके द्वारा आया? जड़ के द्वारा आया, ठीक है। तो हरे पेड़ पौधे क्या करते हैं कि क्लोरोप्लास्ट की सहायता से ये क्या करते हैं कि अपने अंदर सी ओ टू और एच टू ओ को लाते हैं। सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हरित लवक की सहायता से क्या बनाते हैं, ग्लूकोज बनाते हैं, शर्करा बनाते हैं, मंड बनाते हैं और जल को रिलीज करते हैं। यानी कि इसे हम लोग, ये जो आप पोर्शन देख रहे हैं इसे ग्लूकोज बोलेंगे। क्या बोलेंगे? ग्लूकोज।
और यही ग्लूकोज जब स्टोर होता है तो इसे स्टार्च बोलेंगे, यानी मंड बोलेंगे। हिंदी में ग्लूकोज को शर्करा बोलते हैं, स्टार्च को हिंदी में मंड बोलते हैं। और प्लांट्स क्या करते हैं, बाई प्रोडक्ट में ऑक्सीजन रिलीज करता है और एच टू ओ यानी वाटर भी लिबरेट करता है। तो ध्यान से इस चीज़ को हम लोग पढ़ेंगे कि ऑक्सीजन और एच टू ओ का यहाँ फंक्शन क्या है। तो सिंपल देखिए कि इसमें एक स्पेशल संरचना पाई गई हरे भरे पेड़ पौधों में, जिसे क्लोरोप्लास्ट बोलते हैं, और उसमें वर्णक होते हैं अलग अलग प्रकार के जो सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करते हैं और जो प्रक्रिया करते हैं, यानी ये जो प्रक्रिया चल रही है, ये जो प्रक्रिया चल रही है, इस प्रक्रिया को बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। क्या बोलते हैं इसे? प्रकाश संश्लेषण बोलते हैं। प्रकाश संश्लेषण के परिभाषा की अगर हम बात करें तो कैसे आप इसे डिफाइन करेंगे कि जैसे सपोज करो कि सपोज करो जैसे हम प्लांट्स हैं और ये प्लांट्स क्या करते हैं कि वातावरण से कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करते हैं, जड़ों द्वारा यानी मूल रोमों के द्वारा, रूट के द्वारा जल को अवशोषित करते हैं, हरित लवक की सहायता से सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में शर्करा या मंड और ऑक्सीजन और जल का निर्माण करते हैं। ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। और ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया क्या होती है? एक जैव रासायनिक प्रक्रिया होती है जिसे बायोकेमिकल रिएक्शन कहते हैं। ये बेसिकली केवल केवल कहाँ होती है? तो केवल केवल ये प्लांट्स के अंदर ही होते हैं, बाकी किसी भी ऑर्गेनिज्म में कैपेबिलिटी नहीं होती है कि वो प्रकाश संश्लेषण कर सके। ठीक है, तो इसके बारे में हम डिफाइन कर सकते हैं प्रकाश संश्लेषण। ठीक है, और अगर हम बात करें कि ये तो पता चल गया CO2 इसमें से है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन नॉर्मल सी आती है कि कभी-कभी पूछा जाता है कि ये जो ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन कहाँ से निकलता है, ये किसका बाई प्रोडक्ट है, जल का है या फिर H two O, C O two का है। तो आपके मन में एकदम सिंपल सा क्वेश्चन ये आना चाहिए, आ, इसका जवाब एकदम कि ये जो एच टू ओ है, ये एच टू ओ का ही बाई प्रोडक्ट है ऑक्सीजन। जब आप हायर क्लास यानी ज़्यादा हायर क्लास में क्लास इलेवेंथ में जाएंगे तो आपको डीप पढ़ाया जाएगा। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण की एक पूरी चैप्टर है, उसमें पढ़ाया जाएगा कि कैसे जल ब्रेक होता है वाटर और वहाँ पे ऑक्सीजन बाई प्रोडक्ट निकलता है। तो बेसिकली प्लांट्स के लिए ऑक्सीजन CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा जरूरी होता है, लेकिन ह्यूमंस के आ, लेकिन उसके लिए ऑक्सीजन क्या है, उसके लिए अपशिष्ट पदार्थ है, तो ये ऑक्सीजन को बाहर रिलीज कर देता है। और लेकिन अगर एच टू ओ की बात करें तो ये जो वाटर है, ये वाटर का यूज कहाँ करता है, तो प्लांट्स में एक और विशेष प्रक्रिया होती है जिसे बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन। ये वाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया क्या होती है कि प्रकाश के वायवीय भागों द्वारा, वाष्पोत्सर्जन के बारे में और अच्छे से बात करेंगे। वाष्पोत्सर्जन क्या होता है कि पौधे अपने वायवीय भागों यानी पत्तियों के द्वारा क्या करते हैं कि जल को वाष्प के रूप में पत्तियों के द्वारा उत्सर्जित करते हैं। तो पौधों के वायवीय भागों द्वारा जल का वाष्प के रूप में वातावरण में उत्सर्जित होने की प्रक्रिया वाष्पोत्सर्जन कहलाती है। ठीक है, तो ये होती है वाष्पोत्सर्जन। तो यानी इसे हम लोग बेसिकली बोलते हैं ट्रांसपिरेशन बोलते हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रांसपिरेशन बोलते हैं, वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया। तो ऐसे प्लांट्स जो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होते हैं, प्लांट्स अपना भोजन इस तरीके से बनाते रहते हैं। ठीक है, तो हमने पढ़ा फोटोसिंथेसिस के बारे में। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे कि फोटोसिंथेसिस कैसे होता है। देखो तो यहाँ पे एक फिगर तुम्हें दिख रहा होगा कि फोटोसिंथेसिस क्या हो रहा है कि ये है हमारे सूर्य देवता, ठीक है, जो कि क्या हो रहे हैं, जिनके पास भरपूर लाइट एनर्जी होती है, जिनके पास क्या होती है, भरपूर लाइट एनर्जी होती है। और इस लाइट को क्या करते हैं, जैसे प्लांट के लीफ पे पड़ते हैं, प्लांट का लीफ के लीफ के अंदर क्या है, क्लोरोप्लास्ट है, हरित लवक। वो क्या किया कि ये सनलाइट को ट्रैप किया, मतलब कि एक सपोज करें कि जैसे कि हम खाना बनाते हैं, जैसे हमें ऑमलेट बनाना है, ठीक है, अब ऑमलेट बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, तावा को गर्म करना पड़ेगा। तो तावा गर्म, जैसे सपोज करो कि हरित लवक है, पत्ती के ऊपरी सतह पाई जा रही है, सन की लाइट पड़ती है, क्लोरोप्लास्ट गर्म होता है, यानी हम गैस जलाए, तावा हमारा गर्म हुआ, और जैसे हमारा तावा गर्म हो रहा है वैसे ही क्या है कि हमने ऑमलेट डाला, अंडा डाला, मिर्चा सब मिला के डाला और ऑमलेट तैयार हो गया। वैसे ही ठीक कि हरित लवक गर्म हुआ और CO2 आ रहा है और नीचे से जल आ रहा है, जैसे ये दोनों आए वैसे ही क्या है कि तुरंत ये दोनों आपस में मिले और मिलने के बाद क्या है कि ग्लूकोज यानी शर्करा या मंड का निर्माण हुआ और उसके बाई प्रोडक्ट में क्या निकले, ऑक्सीजन निकला और जल निकला। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जैसे लाइट ट्रैप होती है, यहाँ से पत्ती से क्या हो रही है कि ऑक्सीजन लिबरेट हो रहा है, यानी ऑक्सीजन यहाँ पे बाहर निकल रहा है। और यहाँ से देखो ये भी एरो दिखा है कि यहाँ पे शुगर भी बन रही है, यहाँ से देखो वाटर, तो यानी अब देखो ये यहाँ पे मिनरल्स हैं, वाटर है, प्लांट्स क्या कर रहा होगा, वाटर को एब्जॉर्ब कर रहा होगा, ये लीफ में जा रहा होगा। तो लीफ में क्या प्रक्रिया हो रही है, लीफ में हो रही है कि यहाँ से CO2 भी आ रहा है और नीचे से वाटर भी आ रहा है, ठीक है, और ये दोनों आपस में मिल रहे हैं सनलाइट के प्रेजेंस में और ग्लूकोज बन रहा है C six H twelve O six. यानी सिंपली अगर हम यहाँ बताएं तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल, ठीक है, दोनों आ रहे हैं। कार्बन डाइऑक्साइड देखो आ रहा है वायुमंडल से, कहाँ से आया ये, ये वायुमंडल से आया। जल कहाँ से आया, तो जल आया सॉयल से, यानी मिट्टी से आया, ठीक है। अब ये दोनों क्या है कि सनलाइट पड़ रही है, यानी सपोज करो ये सनलाइट इस पे गिर रही है और ये क्या है, पत्ती के ऊपर क्लोरोप्लास्ट है। अभी क्लोरोप्लास्ट के द्वारा क्या है कि यहाँ पे क्या बन रहा है, ग्लूकोज बन रहा है, C six H twelve O six plus.
देखो ये शुगर बना, शुगर क्या है, C six H twelve O six है, और यहाँ से क्या लिबरेट हो रहा है, ऑक्सीजन भी निकल रहा है, तो सिक्स ओ टू निकल रहा है, और यहाँ से वाटर भी निकलेगा सिक्स एच टू ओ। तो ऐसे प्लांट में क्या होती है, ग्लूकोज बनते रहते हैं, बनते रहते हैं, बनते रहते हैं, प्रोसेस पूरी होती रहती है। तब यही ग्लूकोज संचित होता है और क्या बनाता है, स्टार्च बनाता है। यानी सिंपली कि अगर हम अपने बैंक में पैसा रखते हैं तो क्या करते हैं, बैंक में पैसा रखते हैं तो पहले एक मान लो जैसे हंड्रेड रुपीज़ है, two hundred, three hundred, four hundred, तो यानी ढेर सारे पैसे होते हैं। ढेर सारे पैसे क्या है, जैसे पाँच सौ रुपये, ठीक है, पाँच सौ रुपये का क्या है, पाँच सौ नोट भी कर सकते हैं, पचास पचास का भी कर सकते हैं, दस दस का भी नोट कर सकते हैं, लेकिन इन सबको मिला के केवल हम सिंपल पाँच सौ का नोट कर सकते हैं। तो प्लांट्स में क्या है कि प्लांट्स में अगर ये सब जो, अ, दिन भर ये जो ग्लूकोज बनने की प्रक्रिया होगी तो प्लांट्स में पूरा ग्लूकोज एकदम भर जाएगा उसके पूरे बॉडी में, तो उसके में और संरचनाएं भी तो हैं, उनको भी तो जगह चाहिए। तो प्लांट्स क्या करता है कि इस ग्लूकोज को संचित कर लेता है, यानी ग्लूकोज को क्या किया, संचित कर लिया, किस फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में। और ये संचित करके कहाँ रखते हैं, तो क्लास नाइन्थ में आप लोगों ने पढ़ा है कि पौधों में क्या होता है, एक रसधानी होती है जिसे भंडार गृह बोलते हैं, यानी रिक्तिका बोलते हैं। तो उसमें क्या करता है, वैक्यूल के अंदर इसे संचित करके रख लेता है, जब जब इसको नीड होती है तब तब इसको निकालता है, अपना यूज कर लेता है। तो ये होती है फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कम से कम आपके मा-, अ, एग्जाम में दो नंबर से पाँच नंबर के बीच आते हैं, तो आप इसको फिगर बना के भी अच्छे से बता सकते हैं, ठीक है। अब हम थोड़ा सा बात करेंगे कि क्लोरोप्लास्ट होता क्या है। बेसिकली जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं ये क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट दोहरी आवरण युक्त, दोहरी आवरण युक्त कोशिकांग होते हैं, कोशिकांग होते हैं। ये केवल कहाँ पाए जाते हैं, तो केवल केवल ये पौधों में पाए जाते हैं, पौधों में पाए जाते हैं, ठीक है। हरित लवक को अर्ध स्वायत्त, अर्ध स्वायत्त कोशिकांग, कोशिकांग यानी semi autonomous, semi autonomous cell organelles, cell organelles भी कहते हैं। क्यों कहते हैं इसके बारे में भी अभी हम जस्ट बताएंगे। तो सिंपली देखो बच्चों कि हमें क्या करना है कि क्लोरोप्लास्ट क्या होता है। तो सिंपली हमने बताया कि जो क्लोरोप्लास्ट होते हैं दोहरी आवरण युक्त होते हैं। कैसे होते हैं? दोहरी आवरण युक्त होते हैं। देखो तो ये जो सबसे बाहर वाला आवरण है इसे हम लोग बोलेंगे बाह्य आवरण, और इसके अंदर वाली जो आवरण है इसे हम लोग क्या बोलेंगे? आंतरिक आवरण। और इन दोनों के बीच में जो खाली स्थान है इसे बोलेंगे अंतरा आणविक आणविक स्थान, ठीक है। अब ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर जो मुद्दे की बात है, मुद्दे की बात क्या है कि इसमें कैसे लाइट को ट्रैप करता है, तो इसमें क्या होते हैं, सिक्के जैसी कुछ संरचनाएं होती हैं। क्या होती हैं? सिक्के जैसी कुछ संरचनाएं होती हैं। इन सिक्के जैसी जो संरचनाएं होते हैं इसे हम लोग क्या बोलते हैं? थैलाक्वाइड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? थैलाक्वाइड बोलते हैं। ऐसे ऐसे क्या होता है कि इनमें बहुत सारे सिक्के जैसी संरचनाएं होती रहती हैं, इसमें पड़ी रहती हैं। और ये जो सिक्के जैसी संरचना है यही एक प्रकार का तावा, जो हम बोल रहे थे कि तावा का काम कर रहे हैं। और एक थैलाक्वाइड का क्या है, एक थैलाक्वाइड तो है नहीं, बहुत सारे सिक्के जैसी संरचना है। तो ये जो पूरा समूह है सिक्कों का, यानी थैलाक्वाइड क्या है कि अगर ग्रुप में है, समूह में है, तो इसे हम लोग बोलेंगे ग्रेना। क्या बोलेंगे? ग्रेना। अब ये पूरा एक ग्रेना का भी क्या है, बहुत सारे ग्रेना है, तो यानी ग्रेना का अगर समूह होगा तो उसे हम लोग बोलेंगे ग्रेनम। क्या बोलेंगे बच्चों? उसे बोलेंगे ग्रेनम। तो एक ग्रेनम दूसरे ग्रेनम से क्या है, जुड़ा हुआ है, जिसके द्वारा जुड़ा है उसे बोलेंगे बेसिकली स्ट्रोमा लैमली। क्या बोलेंगे उसे? स्ट्रोमा लैमली बोलेंगे, ठीक है। अब क्या है कि इसके अंदर क्या है कि कुछ द्रव भी भरे होंगे, ऐसा तो होगा नहीं कि इसके अंदर द्रव नहीं होगा। तो यानी जो तुम्हारे ग्रेनम है ये क्या है कि द्रव के अंदर पूरे भरे पड़े हैं। इस द्रव को हम लोग बेसिकली क्या बोलेंगे, स्ट्रोमा बोलेंगे, ठीक है। अब स्ट्रोमा को हम लोग क्या बोलते हैं, पीठिका बोलते हैं। और ये लैमली यानी कि एक ग्रेनम दूसरे ग्रेनम से जुड़ा है तो उसे हम लोग बोलते हैं पीठिका पट्टलिकाएं। क्या बोलते हैं? पीठिका पट्टलिकाएं, हिंदी में इसे नाम बोला हमने। अब इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे हमने लिखा है कि इसे अर्धस्वायत्त कोशिकांग बोलते हैं। तो अर्धस्वायत्त कोशिकांग क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, कुंडलित अपना खुद का डीएनए होता है। कैसा डीएनए होता है? जो कि सर्कुलर होता है, यानी कुंडलित होता है। डीएनए का फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, और इसके अंदर अपना खुद का क्या होता है, राइबोसोम होता है, जिसे क्या बोलते हैं, जो कि राइबोसोम कितना होता है, सत्तर एस होता है। अब इसके बारे में हम ने, आ, मतलब कि क्लास नाइन्थ के लेक्चर में हम लोग इसको डिस्क्राइब करेंगे।
तो बेसिकली देखो बच्चों, ये जो हमारा एक थैलाक्वाइड की अगर हम बात करें तो ये हमारा एक थैलाक्वाइड है। अब थैलाक्वाइड यानी पूरे तावे की हम लोग संरचना इसको बता रहे हैं, तो इस पर लाइट पड़ रही है। अब इसके अंदर क्या है कि इसके अंदर कुछ सेंटर होंगे, यहाँ पे भी कुछ पिगमेंट्स हैं, यहाँ पे भी पिगमेंट्स हैं, यहाँ भी पिगमेंट है, यहाँ भी, यानी वर्णक पाए जा रहे हैं। लेकिन इसके जो बीच में है, इसके बीच में केवल दो ही वर्णक पाए जाते हैं। इन मेन जो बीच में पाए जाते हैं उसे बोलते हैं रिएक्शन सेंटर, यानी जहाँ पे प्रक्रियाएं होती हैं उसे बोलते हैं रिएक्शन सेंटर। ये जो दोनों आ, सेंटर हैं इसे बोलते हैं सहायक केंद्र। क्या बोलते हैं? सहायक केंद्र। यानी कि लाइट यहाँ पड़ी, एब्जॉर्ब हुआ, ये इसको ट्रांसफर किया, इसको ट्रांसफर किया, फिर ये इसको ट्रांसफर कर दिया। यहाँ लाइट पड़ी, इसको एब्जॉर्ब किया, इसको दिया, इसको दिया, फिर ये इसको दिया। मतलब ये कहानी क्या हो रही है? कहानी ये हो रही है कि जैसे अगर मान लो कि समोसा गर्म है और समोसा गर्म है और जा एकदम गर्म ही समोसा आपके हाथ पे फेंक दिया जाए तो आप क्या करते हैं, इस खास इस खास वहाँ यहाँ फेंकते रहते हैं। यानी क्या है कि प्लांट्स क्या करते हैं कि प्लांट्स में जो हरित लवक होते हैं उसमें तीन केंद्र होते हैं, दो सहायक केंद्र होते हैं और एक सेंटर केंद्र यानी मेन केंद्र होता है। उसी मेन केंद्र के अंदर कहानी होती है। बाकी जो सहायक केंद्र होते हैं लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं और उसके लाइट के वेवलेंथ को कम करके एकदम मेन वाले केंद्र में भेजते हैं। तो यहाँ पे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है। तो हमने क्या पढ़ा कि हरित लवक के मेन में कहा थैलाक्वाइड में ये क्रिया हो रही है। जैसे हम हायर क्लास में जाएंगे तो ये भी पढ़ेंगे कि प्रकाश संश्लेषण में दो प्रक्रियाएं होती हैं। एक जो प्रक्रिया होती है जिसमें सनलाइट पड़ रही है, यानी कि जो हम बोलें कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड और एच टू ओ है, ये दोनों जो प्रक्रिया जब दोनों मिलते हैं तो इसे बोलते हैं, ये कब होते हैं, ये लाइट के प्रेजेंस में होते हैं। लाइट के प्रेजेंस यानी जब सूर्य भगवान दिखेंगे तभी ये प्रक्रिया होगी, ठीक है। और बाकी ये जो तुम्हारा ग्लूकोज बना C six H twelve O six, ये तुम्हारा क्या है कि इसे डार्क रिएक्शन यानी इसे लाइट रिएक्शन बोलेंगे, लाइट रिएक्शन, और इसे बोलेंगे डार्क रिएक्शन, यानी इसे बोलेंगे प्रकाशीय अभिक्रिया, इसे बोलेंगे अप्रकाशीय अभिक्रिया। ये सब हम लोग क्लास इलेवेंथ में डीप पढ़ेंगे। तो हमने क्या पढ़ा कि फोटोसिंथेसिस के द्वारा जो स्वपोषी जीव होते हैं अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं, लेकिन जो विषमपोषी जीव होते हैं उनमें ये कैपेबिलिटी नहीं होती है, इसलिए अपना भोजन नहीं बना सकते हैं। तो ये सब हमारी थी क्लोरोप्लास्ट के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं कि जो हमारी स्वपोषी पोषण होते हैं, क्या होते हैं, जो स्वपोषी पोषण होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। अगर हम बात करें कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। बेसिकली क्या, अगर हम बात करें जो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन है ये दो टाइप्स के हैं। ऑटोट्रॉपिक रिएक्शन दो टाइप्स के हैं, कौन कौन से? तो पहला एक ऐसा है, ऐसे जीव जो अपना भोजन फोटो फोटो ऑटोट्रॉपिक ऐसे जीव जो अपना भोजन प्रकाश के उपस्थिति में, फोटो ऑटोट्रॉपिक Nutrition. और दूसरा है कीमो ऑटोट्रॉपिक Nutrition. पहले देखो इसके बारे में समझो। फोटो ऑटोट्रॉपिक को हम लोग बोलते हैं प्रकाश संश्लेषी, प्रकाश संश्लेषी स्वपोषी पोषण इसे बोलते हैं। कीमो को बोलते हैं रसायन संश्लेषी स्वपोषी, स्वपोषी पोषण। तो हिंदी इंग्लिश दोनों हो गया। अब इसको ध्यान समझो कि ऐसे जीव जो अपना भोजन प्रकाश की उपस्थिति में बना ले, प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति में अपना भोजन स्वयं बना ले, ऐसे जीवों को क्या बोलते हैं? फोटो ऑटोट्रॉपिक बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो अभी हमने बताया प्लांट्स, कौन से प्लांट्स? तो ग्रीन प्लांट्स। कौन से प्रक्रिया द्वारा बनाते हैं? तो फोटोसिंथेसिस के द्वारा अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं। लेकिन अगर हम बात करें रसायन संश्लेषी जीव क्या होते हैं, तो रसायन संश्लेषी जीव ऐसे होते हैं जो अपना भोजन केमिकल यानी रसायनों की सहायता से स्वयं बना लें, रसायनों की सहायता से स्वयं बना ले, ऐसे जीवों क्या बोलते हैं? रसायन संश्लेषी जीव बोलते हैं। जैसे एग्जाम्पल में अगर बात करें तो आयरन बैक्टीरिया, आयरन बैक्टीरिया के एग्जाम्पल क्या है कि जैसे आपके घर में लोहे की दरवाजा, लोहे की खिड़की, हर एक चीज लगी रहती है, तो उसमें जंग लग जाता है यानी रस्टिंग हो जाती है। तो रस्टिंग हो रहा है तो मतलब क्या है कि उसमें आयरन बैक्टीरिया लगा है और वो अपना भोजन वहां से इंटेक कर रहा है। आयरन बैक्टीरिया हो गया, सल्फर बैक्टीरिया हो गया। ये सल्फर बैक्टीरिया अपना भोजन कैसे लेगा? सल्फर जैसे केमिकल से। नाइट्रोजन बैक्टीरिया हो गया, नाइट्रोजन बैक्टीरिया क्या होगा? वो अपना नाइट्रोजन से क्या कर रहा होगा? Nutrition ले रहा होगा, ईटीसी। यानी ऐसे जीव जो अपना भोजन केमिकलों के द्वारा लेते हों, ऐसे जीवों क्या बोलते हैं? रसायन संश्लेषी जीव बोलते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे स्लाइड देख सकते हैं। एक मिनट, तो आप यहाँ पे जैसे कि फोटोसिंथेसिस देखा आपने, और फिर यहाँ पे प्रोसेस ऑफ रस्टिंग। तो रस्टिंग के अगर प्रोसेस की बात करें तो कैसे होता है? तो रस्टिंग में क्या है, कोई आयरन है, यहाँ पे ऑक्सीजन है, तुम्हारा इन्वायरमेंट पे ऑक्सीजन था, ये आयरन थे और ये वाटर से मिला और देखो यहाँ पे रस्ट लग गया यानी जंग लग गया। तो कैसे होता है, ऑक्सीजन और आयरन आपस में मिलते हैं और जल, तो ये क्या बनाते हैं, फेरस ऑक्साइड बना लेते हैं। फेरस ऑक्साइड क्या कराता है, ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन से करके ये फोटोसिंथेसिस करता है, ठीक है। तो यानी कि कीमो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या होता है? कीमो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन का मतलब होता है कि ऐसे जो जो अपना न्यूट्रिशन केमिकल के द्वारा लेते हो, ठीक है। तो ये था कीमो ऑटोट्रॉपिक का एक सिंपल सा एग्जाम्पल। अब हम नेक्स्ट स्लाइड की ओर बात करेंगे। तो देखो हमारा नेक्स्ट है एग्जाम्पल ऑफ कीमो ऑटोट्रॉफ्स में जैसे आयरन बैक्टीरिया की बात की हमने, सल्फर बैक्टीरिया की बात की, नाइट्रोजन बैक्टीरिया की बात की। तो आयरन बैक्टीरिया आयरन से अपना न्यूट्रिशन ले रहा होगा, सल्फर बैक्टीरिया सल्फर से ले रहा होगा, नाइट्रोजन बैक्टीरिया नाइट्रोसन, नाइट्रोजन से अपना न्यूट्रिशन ले रहा होगा। नेक्स्ट स्लाइड की बात करेंगे हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। तो आज की क्लास यहीं तक रहेगी। हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन हम अगले क्लास में बात करेंगे और जितने भी कोई अगर क्यूरी होती है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, Telegram channel पे भी जुड़ सकते हैं जो कि AIMERS BIOLOGY classes के नाम से है। वहाँ से आप कोई भी डाउट हो आप पूछिए। तो क्लास टेंथ की जो सीरीज चल रही है इसमें पूरा कोर्स कवरेज कराया जाएगा। अगर कोई आपको क्यूरी डाउट रहती है तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।